Hello everyone, welcome to Krishna coaching centre. और यहाँ पे हम शुरू कर रहे हैं क्लास ट्वेल्थ की Sociology और ट्वेल्थ की Sociology की फर्स्ट बुक ली है हमने Indian Society. देखिए इलेवेंथ में क्या देखा हमने कि पूरा किस तरीके से Sociology का बेस था, वो बेस हमने देखा इंडिया लेवल पे और पूरे वर्ल्ड के लेवल पे। अब जो हमारी ट्वेल्थ क्लास की बुक है वो मेजरली फोकस कर रही है सिर्फ इंडियन पर्सपेक्टिव पे कि Indian Society क्या है, Indian Society इवॉल्व कैसे हुई, बनी कैसे, आगे कैसे चल रही है, थॉट्स वगैरह क्या हैं। तो उसी में जो हमारी फर्स्ट वाली बुक है ना Indian Society, ये हमें पूरे कंटेक्स्ट के बारे में समझाएगी। तो पहले चैप्टर से ही शुरू कर रहे हैं। पहले चैप्टर का नाम है Introducing Indian Society, कि आइए इंट्रोड्यूस होते हैं Indian Society के साथ, Indian Society को समझते हैं। देखिए किस तरीके से उन्होंने फोटोग्राफ दे रखी है। ये एक फैमिली पिक्चर है जिसमें ये नोरा फतेही बना है, हाय गर्मी। ये क्या है जी, ये एक टेंपल है, ये चूड़ी बाजार, ये कोई लाइन में खड़े हैं सब लोग, ये शायद एटीएम की लाइन है। एंड सब अलग-अलग तरीके की कंटेक्स्ट में बहुत सारी पिक्चर्स दे रखे हैं। तो क्या होता है ना, जब हम सोसाइटी को देखते हैं ना, तो हम सोसाइटी को कभी भी एक नज़र से नहीं देखते। आप उसको कुछ और समझ रहे होगे, मैं उसको कुछ और समझ रही होंगी, और हो सकता है तीसरा जन कोई और कुछ और चीज़ समझ सके उसको। तो अगर हम पूरे भारतीय समाज को समझने का कोशिश करें तो मेरा आपका सबका पर्सपेक्टिव अलग हो जाता है। तो यहाँ पे हम क्या देखते हैं कि जिसने भी स्टडी करी है उसने कभी भी कोशिश करी है कि वो अपना पर्सपेक्टिव ना मिलाए, वो समाज को समाज के लोगों के हिसाब से ही समझाने की कोशिश करते हैं, और वही हम इस चैप्टर में थोड़ा जानने की कोशिश करेंगे। So in one important sense, sociology is unlike any other subject that you may have studied. तो ये क्या कह रहे हैं कि Sociology उन सारे सब्जेक्ट से बिल्कुल अलग है जो आपने पढ़े हैं। It is a subject in which no one starts from zero. ये सब्जेक्ट को ना कोई भी ज़ीरो से स्टार्ट नहीं करता। ज़ीरो से क्यों नहीं स्टार्ट करता? क्योंकि हम सब थोड़ा ना थोड़ा तो जानते ही है ना, थोड़ा बहुत सोसाइटी के बारे में आप भी जानते हो, थोड़ा बहुत सोसाइटी के बारे में हम भी जानते हैं। तो फिर ये सब्जेक्ट बिल्कुल स्टार्टिंग से तो शुरू हो ही नहीं सकता ना। हो सकता है एक छोटा सा पाँच साल का बच्चा हो, उसके भी समाज को लेके कुछ विचार हो। तो other subject are learn because they are taught at school, home या कहीं और। बट जो मोर ऑफ हमारी नॉलेज है ना सोसाइटी से, वो एक एक्सप्लिसिट टीचिंग के बगैर ही है, यानी कि कोई हमें पढ़ाता नहीं है। अब देखिए जो गांव में बहुत सारे लोग रहते हैं, शहरों में बहुत सारे लोग रहते हैं, हो सकता है वो कभी स्कूल गए ही ना हो, लेकिन फिर भी समाज की उनको पूरी सेंस है, समाज के वर्किंग की उन्हें पूरी जानकारी है।
So because it is such an integral part of process of growing up कि नॉलेज जो है सोसाइटी के बारे में it seem to acquire naturally और ऑटोमेटिकली। एक जो चाइल्ड है, no child is expected to already know something about history. किसी बच्चे को हिस्ट्री के बारे में पहले नहीं पता होगा, ज्योग्राफी के बारे में नहीं पता होगा, साइकोलॉजी के बारे में नहीं पता होगा, इको के बारे में तो बिल्कुल भी नहीं पता होगा जब वो स्कूल आते हैं। बट एक सिक्स इयर्स ओल्ड बच्चा भी ना सोसाइटी के बारे में या सोशल रिलेशनशिप्स के बारे में कुछ तो जानता होगा, इवन छः क्या दो तीन साल का बच्चा भी जानता होगा। So it is all the more true then that as young 18 year old adults you know a lot about society because you live in, आप जिस जगह पे रह रहे हो उसी के बारे में अगर कोई आपसे कुछ भी पूछे तो आपको थोड़ी बहुत जानकारी होती ही है और होनी भी चाहिए। सो द प्रायर नॉलेज या फैमिलियरिटी विद द सोसाइटी ये एक एडवांटेज भी हो सकता है और डिसएडवांटेज भी हो सकता है Sociology के लिए। एंड एडवांटेज क्या है कि बच्चे Sociology जैसे सब्जेक्ट से डरते नहीं हैं, उन्हें अच्छा लगता है। They feel it is not like it can't be learn, ये इजी सब्जेक्ट है, आप इसे समझ सकते हो। एंड डिसएडवांटेज क्या है कि प्रायर नॉलेज होने से आपका एक पर्सपेक्टिव बन जाता है। So in order to learn sociology, we need to unlearn what we learn about society. That's very important line कि आप ऑलरेडी समाज के बारे में जानते हो, उनको समझते हो, और अगर आपको कोई और कोई चीज़ पढ़ा रहा है, किसी की थ्योरी पढ़ा रहा है, वो थ्योरी आपकी सोच से एग्जैक्ट अपोजिट है, तो उसको स्वीकार कर पाना बहुत मुश्किल हो जाता है। सो, ये इसका एक डिसएडवांटेज है। इनफैक्ट जो initial stage of learning Sociology होता है उसका कंसेप्ट ही अनलर्निंग होता है कि वो सब भूल जाओ जो आपने पढ़ा है, आप इसमें अपना पर्सनल सेंस डालो ही मत। जो हमने देखा था कि Sociology एंड कॉमन सेंस, कि इलेवेंथ में शुरू ही हमने यहाँ से किया था कि कॉमन सेंस को प्रणाम करो भाई। So this is necessary because our prior knowledge about society, जो हमारी कॉमन सेंस है, ये एक्वायर करी जाती है एक पर्टिकुलर व्यू पॉइंट से कि हम उस चीज़ को देख कैसे रहे हैं। This is view point of the social group या सोशल एनवायरनमेंट जहाँ से हम बिलोंग करते हैं। तो जो हमारा सोशल कंटेक्स्ट है वो शेप कर देता है हमारे अपने ओपिनियन को, हमारे अपने बिलीफ को, एक्सपेक्टेशंस को about society and society relations. So these belief ये नेसेसरी नहीं है कि रॉन्ग हो, बट रॉन्ग हो भी सकते हैं। सो द प्रॉब्लम कि अगर एक बिलीफ के साथ आप इस सब्जेक्ट को पढ़ोगे तो देयर आर मेजर चांसेस कि आप पार्शियल हो सकते हो। द वर्ड पार्शियल का दो डिफरेंट सेंस होगा। पार्शियल मीन्स इनकम्प्लीट, यानी कि एक तरीके से the opposite of the whole. It is impartial, कि लाइक आपको कुछ पोर्शन का सेंस है, कुछ पोर्शन की जानकारी है, कुछ की नहीं है। दूसरा पार्शियल का मीनिंग हो सकता है बायस्ड। बायस्ड मतलब कि आपका झुकाव किसी और चीज़ की तरफ हो सकता है। सो, जो हमारा अनलर्नड नॉलेज है या कॉमन सेंस है, it is usually it usually allow us to see एक only a part of social reality and moreover it is liable to be titled towards view point and interest of our own social group. तो sociology does not offer a solution to this problem in the form of perspective जो हम शो करेंगे as whole of the reality completely unbiased way. So indeed sociologist क्या बिलीव करेंगे कि such an ideal vantage point does not exist. कि अगर आप कहो कि आप एक थ्योरी दे दो, एक बात बता दो और वो समाज में सबके लिए आइडियल हो, ये बिल्कुल भी सही तो नहीं हो सकता है। So we can only see by standing somewhere, and every somewhere offers only a partial view of the world. So what sociology offer is to teach us how you see the world from very points, many points. So just, uh, not just your own. आपको Sociology में चीज़ें सिर्फ अपने नज़रिए से नहीं बल्कि समाज के नज़रिए से देखनी है, समाज के हर एक हिस्से के नज़रिए से देखनी है। So each vantage point provide only a partial view. And but by comparing what the world looks like from the eyes of different kind of people, we get some sense of what whole might look like and what is hidden from view of each other. तो जी फिर स्टडी होगी कैसे? मैं उस चीज़ को अलग तरीके से देख रही हूँ, मेरे बराबर वाला अलग चीज़ से। तो इसका एक ही तरीका है, आप सबके व्यू पॉइंट्स देखो, उन व्यू पॉइंट्स को आप इनकलकेट करो, इकट्ठा करो और उन सबको मिला के जो सेंस बनेगा वो सेंस किसी एक चीज़ से रिलेट हो सकता है। बहुत मुश्किल है ये, ऑब्वियस सी बात है इतने सारी चीज़ों को इनकलकेट करना, बट बहुत आसान भी है। आसान तब है जब आप चीज़ें समझ जाएंगे। So what may be of even more interest to you is that sociology can show you what you look like to others. It can teach you कि आप अपने आप को कैसे देखते हो किसी और के नज़र से। आप अपनी नज़र से तो खुद को देखते ही देखते हो, बट दूसरों का नज़रिया जो है वो आपकी तरफ क्या है। तो ये क्या है, सिंपल सेल्फ रिफ्लेक्सिविटी, या समटाइम्स इसको रिफ्लेक्सिविटी भी कह देते हैं। So this is ability to reflect upon yourself. अब ये क्या है, ये आ, बड़ा मुश्किल काम होता है, अचीव करना बहुत मुश्किल होता है कि अपने आप को कैसे पहचान रहे हो आप। To turn back your gaze which is usually directed outward back toward yourself. Very beautiful line कि आपकी जो नज़रें होती है ना, आपकी जो आंखें होती हैं, वो हमेशा दूसरों पे रहती है। आप अपने आप को बहुत रेयरली देखते हो, देखते हो तो मिरर में ही देखते हो। तो हम ऐसा क्या करें कि समाज को देखने के साथ साथ हम अपने आप को देख सकें, अपने आप को समझ सकें।
But this self inspection must be critical. Critical होना चाहिए, यानी कि ऐसा नहीं कि it should be quick to criticise and slow to praise oneself. कि अगर आपको सेल्फ रिफ्लेक्स में जाना है तो अपने आप को क्विक टू क्रिटिसाइज, आप में जो बुराई है अपने आप को तुरंत क्रिटिसाइज करो, अपने आप की तारीफ करना, अपने आप को प्रेज करने के लिए एक अच्छा लेवल अचीव करो, पर ये अपने लिए करो, ये नहीं कि अपने बारे में आप सबको बता रहे हो, अपनी कमियां बिल्कुल नहीं बताते, तो ये अपने तक रखो आप इस चीज़ को। तो इससे वो दोहा है ना कि बुरा जो देखन मैं चला, बुरा ना मिलिया कोई, जो मन खोजा आप ना तो मुझसे बुरा ना कोई। तो जी जो हमारे संत महात्मा है, ये तो Sociology कई ह-, हजारों साल पहले पढ़ा के चले गए थे, हम तो अब पढ़ रहे हैं। तो उन्होंने सिंपल बोला है सेल्फ रिफ्लेक्सिविटी हमारी यहाँ से आती है। सो ये इस चैप्टर का एक छोटा सा प्यारा सा इंट्रोडक्शन है। अगले वीडियो से हम इस चैप्टर को पूरी तरीके से स्टार्ट करेंगे। So thank you so much. आप सबसे मुलाकात होती है मेरी अगली वीडियो में। Thank you.